नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। सदा रुपयों से भरी रहे आपकी तिजोरी, इसके लिए अद्भुत उपाय लेके आ रहा हूं। मित्रों और साथियों, ये उपाय किसी भी माह की शुक्ल पक्ष के शुक्रवार के दिन किया जाता है और समय है सूर्योदय से ठीक 12 मिनट पहले से लेकर 12 मिनट बाद तक। यह उपाय किसी भी रवि पुष्य नक्षत्र के दिन किया जाएगा सूर्योदय से ठीक 40 मिनट पहले। और यह उपाय पूर्णिमा को भी किया जाता है ठीक सूर्योदय से पहले चार बजकर बीस मिनट पर। लेकिन आपकी तिजोरी में धन रहे, मां लक्ष्मी की कृपा रहे और आपकी अभिलाषाओं की पूर्ति रहे। 26 मई 2021 अद्भुत पंचदा मैत्री योग आ रहा है, अद्भुत योग है। और एक बात का ध्यान रखिएगा, ये प्रारंभिक प्रारंभ करने का समय है। जब भी इस उपाय को प्रारंभ करें वो दिन होगा या तो रवि पुष्य नक्षत्र दिन, या शुक्रवार का दिन, या फिर पूर्णिमा, या जो मुहूर्त मैं बता रहा हूं 26 मई 2021। और लगातार या तो 21 दिन करें या 27 दिन करें। यदि 27 दिन करेंगे तो सोने में सुहागा। उपाय लेके आया हूं, सदा रुपयों से भरी रहे आपकी तिजोरी। या यूं कह दो कि घर में बरकत हो, घर में बच-, बचत हो और धन जरूर रहे घर में, आप राजा बन के रहे, आपका जीवन खुशियों से भरा रहे। और धन की जो अभिलाषा है, मां लक्ष्मी की अभिलाषा है, वो हर व्यक्ति के भीतर होती है दोस्तों, क्योंकि सभी जानते हैं इस संसार में रुपया और पैसों के बिना कोई काम नहीं होता। और यही वजह है कि सभी लोग चाहते हैं कि ऐसा कोई उपाय किया जाए जिससे हम पर मां भगवती लक्ष्मी की कृपा बरसे और हमारे घर की तिजोरी में हमेशा रुपयों से कमी नहीं आए। लेकिन साथियों और मित्रों, केवल मनोकामना की वजह से कोई चीज उपलब्ध नहीं होती, उसके लिए कर्म करना पड़ता है, कार्य करना पड़ता है जिससे वो चीज प्राप्त हो सके। परिश्रम करना पड़ता है, प्रार्थना करनी पड़ती, मेहनत करना पड़ता है, संघर्ष करना पड़ता है। मां भगवती की लक्ष्मी की अनुकंपा पाने के लिए सबके मन में चाहत होती है, परंतु माँ लक्ष्मी की अनुकंपा उसी पर होती जो उनके स्वागत के लिए सदा तैयार रहते हैं, जो पलक पांवड़े बिछाए उनके स्वागत के लिए खड़े रहते हैं अपने शुद्ध कर्मों के आधार पर, माँ लक्ष्मी की कृपा उन्हीं पे बरसती है। और इसके लिए बहुत जरूरी है क्लींजिंग your karmas, believe your karmas. कर्मों में विश्वास करना और कर्मों में शुद्धिकरण बहुत जरूरी है। कर्मों में स्वच्छता बहुत जरूरी है। घर में भी स्वच्छता बहुत आवश्यक है। इसलिए हम चाहते हैं कि भगवती लक्ष्मी हमारी तिजोरी रुपये और पैसों के रूप में सदैव विराजमान रहे, तो हमें अपनी तिजोरी की सफाई पर विशेष ध्यान देना होगा। हमेशा तिजोरी को स्वच्छ पवित्र रखना होगा। जिस अलमारी में हमारी तिजोरी है उस अलमारी को हमेशा स्वच्छ और साफ सुथरा रखना होगा। और जब हम अलमारी में जहां हमारी तिजोरी है उसे हम स्वच्छ और साफ सुथरा रखेंगे तो भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता उसमें अपना आवास बना सके, वो हम पे कृपा जरूर करेंगे। मित्रों और साथियों, जैसे कई बार मैंने रसोई घर में रखने वाली वस्तुओं के बारे में समझा था, नमक, नमक को साक्षात लक्ष्मी का रूप माना है। और Gurumantra With Daati Maharaj पर मैंने आपको समझाया था कि नमक रखने का पात्र कैसा होना चाहिए। मैंने ये समझाया था कि उसकी स्वच्छता पर विशेष ध्यान देना है। नमक को किधर रखना चाहिए, नमक का उपयोग कैसे करना चाहिए, नमक कितना ऊंचा रखना चाहिए, नमक किस हाथ से लेना चाहिए, ये सारी जानकारी Gurumantra With Daati Maharaj की इस वीडियो में है और जो उसको ढंग से देख लेगा दरिद्र दूर हो जाएगा। पुनः एक बार अद्भुत टोटका लाया हूं आपको धनवान, बलवान और राजा बनाने का। इस उपाय से आपके ऊपर मां लक्ष्मी की कृपा होगी और आप धनवान बनेंगे, बलवान बनेंगे और राजा बनेंगे। कभी भी आपकी तिजोरी रुपयों से खाली नहीं होगी, बस उन्हें हमेशा पवित्र एवं साफ सुथरा रखना बहुत जरूरी है। आपकी तिजोरी हमेशा सही दिशा में और पवित्र स्थान में रखना चाहिए। अब तिजोरी किस दिशा में रखे और कैसे रखे ये भी बता देता हूं। हमारे विद्वानों के अनुसार तिजोरी दक्षिण दीवार से हमेशा कम से कम एक इंच आगे की तरफ आग्नेय और नेतृत्व कोणों को छोड़कर रखनी चाहिए। और हमेशा हमेशा तिजोरी का पिछला हिस्सा दक्षिण की तरफ और दरवाजा उत्तर की तरफ खुलना चाहिए। एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जिस कमरे में तिजोरी हो उस कमरे में दरवाजा एक ही होनी चाहिए। जिस कमरे के में आपकी अलमारी में तिजोरी हो उसमें दरवाजा एक ही होना चाहिए।
और उस कमरे के दरवाजों के किवाड़ों का जो पल्ला होता है ना, वो दो होना चाहिए। उत्तर दिशा कुबेर की दिशा है, इस कारण तिजोरी रखने का कमरा उत्तर हिस्से में करना फायदेमंद रहता है। और एक बात का विशेष ध्यान देना है, यदि आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा हो, आपकी तिजोरी में धन की कभी कमी नहीं हो, उन्हें हमेशा साफ सुथरा रखें, पवित्र स्थान में रखें, सही दिशा में रखें और तिजोरी के चारों ओर साफ सफाई रखना बहुत जरूरी है। अक्सर देखा जाता है कि लोग अपनी अलमारी दीवार से सटा कर रख दे और उसके पीछे न जाने कितना कूड़ा कबाड़ा रहता है और उसके कारण पीछे वाले भाग में मकड़ी के जाले तक लग जाते, अलमारी के नीचे ऊपरी भाग में धूल जम जाती। ऐसी गंदगी भरी स्थान में मां लक्ष्मी का आगमन नहीं होता। इसलिए हमेशा साफ सुथरा रखना बहुत जरूरी, साफ सफाई का ध्यान रखिए। अलमारी को दीवार से कुछ दूरी पर रखें, उसके ऊपर वो नीचे हिस्से को एकदम साफ सुथरा रखें। अरे भाई, भीतर में माँ लक्ष्मी विराजमान है तो उसके ऊपर गंदगी रखेंगे आप? हम देखते हैं कबाड़ा रखते हैं, गद्दा रख देते हैं, पता नहीं क्या क्या रख देते हैं। जो अपनी अलमारी जहाँ पर तिजोरी है और उसके ऊपर गंदगी रखते हैं, उस घर में धन की हमेशा कमी रहती है। लोगों को परवाह नहीं है कि अलमारी के ऊपर, अलमारी के नीचे और अलमारी के भीतर में सही ढंग से सफाई होनी भी चाहिए। और जहाँ गंदगी हो, जहाँ मकड़ी का जाला हो, झींगुर हो, तिलचटे हो की उपस्थिति हो, माँ लक्ष्मी के आगमन में बाधा होती है। और मैं स्पष्ट करना चाहता हूं, ये हमारी शास्त्रीय नियम है कि हर हालत में अलमारी दक्षिण से उत्तर दिशा में हो, यानी तिजोरी खोलने पर उसका दरवाजा उत्तर दिशा की ओर खुले, इस बात पर महत्वपूर्ण ध्यान देना है। और सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है कि जहां अलमारी आपकी है, जिसके अंदर तिजोरी है, उसका ऊपरी हिस्सा हमेशा साफ सुथरा और पवित्र रखना चाहिए। उसके ऊपर अनावश्यक रूप से बेकार पड़ी चीजों को हटा देना चाहिए। ऐसा नहीं करेंगे तो मां लक्ष्मी का अपमान होगा और आपकी तिजोरी खाली रहेगी। आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी की कृपा हो, तिजोरी में धन रहे, तो जो ऊपर का हिस्सा है उस पर साफ सुथरा पीला कपड़ा बिछाइए या पीला कोई नैपकिन बिछाइए, लेकिन हमेशा साफ करना चाहिए। इस बात का ध्यान, सफाई पर ध्यान देना बहुत जरूरी। व्यक्ति के कारोबार में बढ़ोतरी के लिए, नौकरी में सफलता के लिए, घर में बरकत के लिए और बचत के लिए सफाई के प्रति जागरूक रहना बहुत जरूरी है। लक्ष्मी की अनुकंपा पाना चाहते हो, उपाय तो मैं अद्भुत लेके आया हूं। मैंने चार मुहूर्त बताए हैं। एक तो 26 मई 2021 पंचदा मैत्री योग है, अद्भुत योग है, क्योंकि इस दिन अद्भुत दिव्य योग है। लेकिन ये उपाय किसी भी शुक्रवार को सूर्य उदय से ठीक 12 मिनट पहले शुरू करें या और 12 मिनट बाद तक कर सकते हैं। किसी भी रवि पुष्य नक्षत्र के दिन प्रातः सूर्य उदय से ठीक 40 मिनट पहले इस उपाय को करें।
और पूर्णिमा के दिन प्रातः चार बजकर बीस मिनट पर इस उपाय को प्रारंभ किया जाता है। और अद्भुत अलौकिक योग है 26 मई 2021 प्रातः चार बजकर पंद्रह मिनट से लेकर चार बजकर तीस मिनट। ये पंद्रह मिनट पंचदा मैत्री योग है। भगवान शनिदेव, भगवान केतुदेव, भगवान मंगलदेव अद्भुत कृपा आप पे बरसाएंगे। कुछ नहीं करना है, ये एक पान का पत्ता है, एक पान का पत्ता ले लीजिए, जल गंगा जल से पवित्र कर दीजिए, पीले कपड़े पर रख दीजिए और अपनी चौकी पर रख दीजिए। अब क्या करना है, तो पान के पत्ते के ऊपर सात इलायची रखना है, सात इलायची, ध्यान रखिएगा, पान के पत्ते के ऊपर सात इलायची रख दीजिएगा। ये सात इलायची, इस पान के पत्ते पर मैंने सात इलायची रख दी है। सात लौंग रख दीजिए। ध्यान रखें, लौंग फूल वाले होने चाहिए, ये आगे का जो हिस्सा है वो फूल जरूर होना चाहिए। सात लौंग, सात लौंग रख दीजिए, सात लौंग रख दीजिए। एक कमल घटे का बीज रख दीजिए और सात, सात या थोड़ा सा चुटकी भर इसमें साबुत धनिया रख दीजिए, इतना सा, ज्यादा नहीं, आप देख लीजिएगा। ग्यारह दाने, सात या ग्यारह दाने साबुत धनिया का इसके ऊपर रख दीजिए। और सात दालचीनी, ये दालचीनी है, सारी आपके किचन में सामान मिल जाएगा, माँ लक्ष्मी आपके किचन में ही रहती भी। सात दाने, सात पीस, सात टुकड़े दालचीनी के रख दीजिए, ये, ये सात ऐसे रख दीजिए। अब इस पान के पत्ते का आप पान बीड़ा बना दीजिए, ऐसे पान बीड़ा बना दीजिए। मित्रों ये अद्भुत है, अब करके देख लीजिएगा, ये अद्भुत है। ये पान बीड़ा बना दीजिए और इस पान बीड़े को इस पीले कपड़े में अच्छी तरह से बांध दीजिए, ऐसे अच्छी तरह से बांध दीजिए। और बांध करके इसके ऊपर कलावा, कलावा लपेट दीजिए, नौ बार, ग्यारह बार, इक्कीस बार, जो आपकी, आप भरम में मत पड़िएगा, इस पे कलावा लपेट दीजिए बस, कि सामान बाहर नहीं गिरे, कलावा लपेट दीजिए, कलावा लपेट दीजिए। अब इसको चौकी पर रख दीजिए, पुनः जल गंगा जल पंचामृत का छींटा दीजिए, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करिए। अपने कुल देवता माँ लक्ष्मी की, अपने इष्ट देवता, अपने पितृ देवता का ध्यान करिए और प्रार्थना करिए कि हे माँ लक्ष्मी, हे पितृ देवता, हे कुल देवता, आप इस मल-, इस अलमारी के अंदर हमेशा अपना आवास बनाइए। और रखे हुए पान, इस पान के बीड़े को धूप दीप और दीपक दिखाइए, आरती करें, पूजा करें।
और ये प्रारंभ करना है जो मैंने दिन बताया है, जैसे 26 मई को प्रारंभ करें, लगातार 27 दिन करना है। शुक्रवार को प्रारंभ करें, लगातार 27 दिन करना है। रवि पुष्य नक्षत्र के दिन को प्रारंभ करना, लगातार 27 दिन करना है। या फिर पूर्णिमा का दिन प्रारंभ करें तो लगा, लगातार 27 दिन करें। लेकिन अद्भुत अलौकिक दिन है 26 मई 2021, प्रातः चार बजकर पंद्रह मिनट लेकर चार बजकर तीस आरंभ करना, लगातार 27 दिन करना। और इसको, ये जो पीला वाला कपड़ा है, ये आप अपनी अलमारी जहाँ तिजोरी है उस अलमारी के ऊपर रख दीजिए। अगले दिन सुबह पहले पुराना वाला पान का बीड़ा बाहर निकालकर नया पान का बीड़ा उसी विधि से, उसी विधि से बीड़ा बनाकर पीले कपड़े में लपेट ऊपर रख दीजिए। और पहला वाला पान का बीड़ा या तो बहते पानी में या किसी पेड़ के नीचे या तालाब में या किसी मंदिर में रख के आ जाइए। ध्यान रखिए, ऐसा 27 दिन करना है। 27 दिन तक ये क्रिया रुकनी नहीं चाहिए। याद रहे, ये उपाय आपके कारोबार में लगातार बढ़ोतरी करेगा। ये उपाय आपके घर में धन की बरकत और बचत करेगा। कभी भी आपके घर में धन की कमी नहीं आएगी, लेकिन संदेह नहीं चाहिए, परिपूर्ण समर्पण चाहिए। मैं बहुत कुछ बताता हूं आपको और बहुत कुछ आप करते हैं, लेकिन आपको कई बार सफलता नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? परिपूर्ण समर्पण की वजह से। बिना संदेह जब कोई उपाय आप करेंगे तो अवश्य आपकी मनोवांछित सफलता आपको मिलेगी। एक उपाय से काम नहीं बनता, दूसरा उपाय आजमाई मैं मना नहीं करता हूं, लेकिन उपाय करते समय परिपूर्ण समर्पण चाहिए। अब ऐसा नहीं भी और लोगों ने बताया, चलो दाती महाराज ने भी बता दिया इस उपाय को, दाती महाराज कहते तो नहीं, परिपूर्ण समर्पण उपाय के प्रति, उपाय बता, बताने वाले के प्रति और इष्ट देवता के प्रति परिपूर्ण समर्पण चाहिए। कई बार मैं देखता हूं आपकी नाम की राशि, आपकी ग्रह दशा यदि उपयुक्त नहीं है तो उपाय फायदा भी नहीं देता है। तो ऐसी अवस्था में आप संपर्क करिए, आपके नाम राशि, आपकी ग्रह दशा के, आपके जन्म तारीख के हिसाब से अवश्य उपाय बताऊं जिससे आपका कल्याण हो। लेकिन ये उपाय 27 दिन करना है, 27 दिन तक करना है, इस बात का ध्यान रखना। कई बार कहा जाता है कि साहब जो उपाय कर रहा सूतक हो गया, तो घर का मुखिया या कोई कन्या, कन्या ध्यान रखना कंजक, इस उपाय को कर सकती। कंजक का मतलब जिसकी उम्र 9 साल से थोड़ा कम है, ये उपाय कर सकती। अब ये 27 दिन ये उपाय आप करके देखेगा, आपकी अलमारी में धन की कमी नहीं रहेगी। नमो नारायण। लेकिन फिर कहना चाहता हूं कि 26 मई 2021 पंचधा मैत्री योग है, पूर्णमासी है, ग्रहण का पहले का समय है, अनुराधा नक्षत्र है, मेष लगन है, ध्यान रखना मंगलवार है। तो ये पांच चीजें एक साथ हो रही है। और यदि आप इस वायरस से पीछा छुड़ाना चाहते हो, आप चाहते हो कि ये महामारी कम हो, इस महामारी पर हम विजय प्राप्त करें, तो इस दिन प्रातः चार बजकर पंद्रह मिनट के आसपास अपने घर के चारों कोनों में फिटकरी और कपूर श्रद्धानुसार रखें और अपने घर के चारों कोनों में इकतीस सरसों के तेल के दीपक जलाए और घर के बीचों बीच में चौमू का घी का दीपक जलाए। घी हमेशा, घी जो जो दीपक जलेगा वो बाती जो होगी वो रुई की बाती होगी और सरसों के तेल में कलावे की बाती होगी। 26 मई 2021 अद्भुत दिन है पंचदा मैत्री योग का, अद्भुत है। इस दिन यदि आप कपूर, ये भीमसेनी कपूर भी इसे कहते हैं, ब्रास कपूर भी इसे कहते हैं, देसी कपूर, श्रद्धा अनुसार कपूर या फिर 800 ग्राम कपूर, जो आप कोई आप बंधन मत मानिए, जो कुछ करिए पैर में घुंघरू बांध के करिए, आपको सफलता मिलेगी। महामारी में कमी आएगी, वायरस में कमी आएगी और मेरा विश्वास करेगा आपके घर से बीमारियों का छुटकारा मिल जाएगा और आपका घर बड़ा पवित्र हो जाएगा। इकतीस सरसों के तेल के दीपक और चौमू का घी का दीपक प्रातः चार बजकर पंद्रह मिनट से लेकर चार बजकर तीस मिनट में जल जाना चाहिए और घर के चारों कोनों में फिटकरी श्रद्धानुसार और कपूर श्रद्धानुसार मिलाकर रखें, दोनों साथ रखिएगा। और पूजा के बाद ये संपूर्ण पूजन सामग्री किसी पेड़ के नीचे रखा जाए, बहते पानी में प्रवाह कर दें या फिर बरगद या पीपल के पेड़ के नीचे रख दीजिएगा, आपका कल्याण होगा और आपको परेशानी से छुटकारा मिलेगा। मित्रों और साथियों, ये संतों की कमाई है, इस पर कोई दावा नहीं कर सकता कि मेरी कमाई, न मैं भी नहीं कर सकता। ये सिद्धों की दुनिया के उपाय है, ये हमारे ऋषियों का प्रसाद है। हो सकता है आप इसको जानते भी हो और हो सकता है आपने सुना भी हो, लेकिन राष्ट्रहित भावना से मैंने पुनः इस उपाय को आपके सामने रखा है, करके देखिए। 26 मई 2021 दिन 21 को प्रारंभ करें, लगातार 27 दिन करें, या फिर आप शुक्रवार को प्रारंभ करें, लगातार 27 दिन करें, या आप रवि पुष्य नक्षत्र दिन प्रारंभ करें 27 दिन करें, या आप पूर्णिमा के दिन प्रारंभ करें 27 दिन। अब करके देखिए जीवन की दशा और दृष्टि बदल जाएगी। नमो नारायण। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही के पास है भाई, हाँ मैं दावे नहीं करता हूं। नमो नारायण। इन तीस साल में देवाधिदेव शनिदेव की कृपा से गौ माता की सेवा में लगा रहा। पिछले दो तीन सालों से मेरी परिस्थितियां इतनी अनुकूल नहीं हैं। जित, जितनी मस्ती में मैं गौ माता की सेवा करता था उसमें थोड़ा सा व्यवधान आया है। राष्ट्र में पूर्ण विश्वास है, क्योंकि लोगों ने मेरे से जब कहा कि राष्ट्र आपकी बात सुनते हैं, राष्ट्र आप पे विश्वास करते हैं, इसी विश्वास और इसी भाव के साथ आपके सामने आया कि मित्रों और साथियों, मेरी आर्थिक परिस्थिति इस समय ठीक नहीं है, मुझे गौ माता की सेवा में आपका सहयोग चाहिए। आप गौ माता की सेवा करेंगे तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं, जो मैं जानता हूं।
मेरे आराध्य देवाधिदेव शनिदेव और गुरु महाराज जी की दया से ज्योतिष के आसपास रहने का अवसर मिला। आपको ज्योतिषी समाधान में मेरा सहयोग चाहिए। मैं कोई प्रजापिता ब्रह्मा नहीं हूं और नहीं मैं हथेली में सरसों उगाता हूं। मैं प्रयास करता हूं, मैं आपके लिए प्रयास करूंगा ज्योतिषी समाधान के लिए। और इसकी एवज में मैंने आप लोगों से निवेदन किया था कि आप गोमाता के लिए इक्कीस सौ रुपया गौशाला में जरूर दें। आप सभी लोगों ने मेरे पे विश्वास किया और आप सहयोग कर रहे हैं, उन सभी को मैं प्रणाम करता हूं, क्योंकि जो व्यक्ति मेरी गोमाता का सेवा करता है वो इस समय मेरा भगवान है। भाई, मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, मेरी गोमाता को चारा मिले, और जो भी दानदाता, जो भी राष्ट्रभक्त गोमाता की सेवा करता है उनको मैं प्रणाम करता हूं। निवेदन इतना ही है कि अब गर्मी आ गई है, इस समय चारा की बहुत तकलीफ बढ़ेगी। इतना दिन तो फिर भी खेतों में थोड़ा बहुत चारा था, इस समय गर्मी आने की वजह से चारे की तकलीफ ज़्यादा नजर आ रही है। आप सभी से मेरा निवेदन है कि गायों के लिए हरा चारा मिल जाए, ऐसा कुछ प्रयास करिए। नंबर आपके सामने में है, इन नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में ज़रूर बात करूंगा और ये मेरा सौभाग्य होगा कि आप लोग गौ माता की सेवा कर रहे हैं, कहीं मैं आपको सहयोग करूं। जब आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी इन नंबरों पर मैं आपसे उपलब्ध रहूंगा। इन नंबरों पर कहकर आप समय पर समय ले लीजिए। हाँ, इतना ज़रूर है कि दो चार दिन लग सकता है क्योंकि लोग ज़्यादा रहते हैं। हर रोज़ मैं मुश्किल से दस या बारह लोगों से बात कर सकता हूँ, क्योंकि ज्योतिषी समाधान के लिए थोड़ी साधना भी चाहिए, तो मैं उसमें रहता हूँ। आप सभी से मेरा निवेदन कि आप सभी लोग शनिधाम गौशाला में सहयोग करें और उसकी एवज में दाती महाराज आज की सेवा में हाजिर हैं, हाजिर थे और हाजिर रहेंगे। चिड़ी चौंच भर गई नदी ने घटियो नीर, परमारथ के कारण ही मानव धरा शरीर। सेवा का फल हमेशा मीठा होता है साथियों, और समय बड़ा बलवान है, समय एक सा नहीं रहता है। आज मेरी परिस्थिति है कि मैं आपसे निवेदन कर, आज तक मैंने राष्ट्र से कभी पैसा नहीं मांगा। मैंने ये जरूर कहा कि सेवा में ध्यान दीजिए, मैं भी सेवा कर रहा हूं, आप भी सेवा करिए। इस समय मैं खाली वाणी से आपकी सेवा कर पा रहा हूं। मेरी आर्थिक परिस्थितियां इतनी अच्छी नहीं है कि मैं गौ सेवा के लिए खड़ा रह सकूं। गौशाला में गायों को तकलीफ नहीं आए। पुनः मेरा निवेदन कि आप सभी लोग गायों के हरे चारे की व्यवस्था जरूर करें। और इसके लिए मैंने छोटा सा निवेदन कि यदि राष्ट्र के लोग इक्कीस सौ रुपया भी गौशाला में दे देंगे तो कुछ तो मुझे सहयोग मिलेगा। जो लोग सहयोग कर रहे हैं उनको मेरा बहुत बहुत आभार, और जो लोग सहयोग के लिए आगे आएंगे, शनि भगवान के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना कि शनि भगवान उनकी रक्षा करें, उनका जीवन सदा खुशियों से भरा रहे। मित्रों और साथियों, दाती महाराज जीवन भर आपके आभारी रहेंगे इस सेवा के लिए। मेरी गोमाता भूखी नहीं रहे, उन्हें तकलीफ नहीं आए, थोड़ा सा प्रयास जरूर करें। नमो नारायण।